प्याज का सेवन तो हम सभी करते हैं और प्याज अक्सर हमारे हर एक व्यक्ति के घर पे देखने को मिलेगा क्योंकि प्याज का यूज सबजियों में, खाने में, सलाद के रूप में हम लोग बहुत सारे तरीके से प्याज का इस्तेमाल करते हैं लेकिन बहुत कम लोगों को पता होगा कि प्याज हमारे बहुत सारी प्रॉब्लम्स के लिए बहुत सारे रोगों के लिए अलग-अलग तरीके से प्रयोग करने से बहुत ज़ादा फायदे मन्द होता है नमस्कार दोस्तों मेरा नामे प्रकासवीर और राज मैं आपको बताऊंगा कि प्याज के और आप कौन-कौन से फायदे ले सकते हैं दोस्तों आप देख रहे हैं आयर्वेट का खजाना और आयर्वेट के खजाने में आज का टॉपिक है प्याज कि प्याज के हमारे और कौन-कौन से फायदे होने वाले हैं थैं में दोस्तों points बारात करते हैं और आज कीस टाउपक पे हम 5 points लेने वाले हैं प्याज के पावर बढ़ती है इसे रोग प्रतिलक्षंता हमारी बढ़ती है और हरा प्याज चेहरे की जुर्णियों को भी तूर करने में बहुत साधे बंद होता है इसे खाने से आखों की रूशनी भी पढ़ती है हरा प्याज माइक्रो न्यूट्रेंट्स को बनाया रखता है हमारी ब प्याज का लेप लगाने पर कम उम्र में सफेद हुए बाल फिर से काले होने लगते हैं तो यह भी बहुत इच्छी बात है नेक्स्ट अगेन अगर हम जौते पॉइंट के बात करें तो हिस्टेरिया जैसी जो प्राबलम होती हिस्टेरिया रोकी हिस्टेरिया के रोगी अगर बन्द हो जाए तो दो चम्मच प्याज का रस और गेहुं का अटा लेकर हलवा बना ले हलवा गर्म करके पेट पर लेप लगाने से फिशाब अना सुरू हो जाता है पानी में उबाल करके प्याज को पी रहे हैं तो इससे प्याज समद्दी बहुत सारे समस्था हैं यूटी आई की प्राप्लम से लगती हैं वो खतम हो जाती हैं यह ती हमारे आज अगर्वेट के खाजाने में प्याज के कौन-कौन से फायदे हैं इनके बारे बात की दोस्तों इसी तरह की की useful information आपको हमारे चैनल पे मिलती रहती है तो अकर चैनल के साथ अभी भी नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा जानकार या अच्छी रगी हो तो अपने दोस्तों में अपनी फ्रामली पर जरूर फवर्ट करें मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो के साथ नमस्क्राइब